Hello everyone, welcome to my channel CAIIB with ASHOK. Friends, आज हम BANK PROMOTION एग्जाम में एक नया टॉपिक पढ़ेंगे जो कि है फ्रेंड्स एफडी FIXED DEPOSIT, है ना। एफडी कहते हैं, FIXED DEPOSIT कहते हैं, टर्म डिपॉजिट भी कहा जाता है इसी को। तो इसके बारे में जो जनरल गाइडलाइंस हैं उन सभी बातों को एक साथ पढ़ेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। देखिए, मिनिमम कितने दिन के लिए एफडी बन सकती है? तो मिनिमम सात दिन के लिए एफडी बनाई जा सकती है, ये एज पर आरबीआई गाइडलाइन है। तो अगर कोई कस्टमर जो है तीन दिन के लिए, चार दिन के लिए एफडी बनाने के लिए बोलता है तो वो पॉसिबल नहीं है। मिनिमम सेवन डेज के लिए जो है एफडी बनाई जा सकती है as per I RBI guideline. दूसरा, मैक्सिमम कितने टाइम पीरियड के लिए हम एफडी बना सकते हैं? तो फ्रेंड दस साल के लिए। कितने साल के लिए? दस साल के लिए ही एफडी बनाई जा सकती है। अब अगर आपका कोई कस्टमर आता है, वो बोलता है कि मुझे तीस साल के लिए, अगले तीस साल के लिए एफडी करवानी है, तो ये पॉसिबल नहीं है। बल्कि ये पॉसिबल है कि उसकी दस साल के लिए हम एफडी करेंगे और फिर उसको हम हर दस साल बाद रिन्यू करते जाएँगे। लेकिन एक बार में कहिए बीस साल के लिए, पच्चीस साल के लिए एफडी बनाई जाए तो वो पॉसिबल नहीं है। और ये एज पर आरबीआई गाइडलाइन है। ओके, तो ध्यान रखेंगे मिनिमम एफडी सेवन डेज के लिए बनती है, मैक्सिमम एफडी कितने साल के लिए बनती है? दस साल के लिए बनती है। ये बात हमें क्लियर हो जाती है। सवाल ये है कि क्या एफडी जो है दस साल से ज़्यादा के लिए ओपन की जा सकती है? इज इट पॉसिबल या इम्पॉसिबल है? तो फ्रेंड ध्यान रखिएगा, पॉसिबल होता है। ठीक है, अगर आ, कोई माइनर है उसके नाम पर दस साल से ज़्यादा के लिए एफडी खोली जा सकती है, या जो रोड एक्सीडेंट वगैरह में कोई व्यक्ति अगर एक्सपायर कर जाता है तो उसके जो बेनिफिशियरी होते हैं, मान लीजिए किसी व्यक्ति की डेथ हो गई एक्सीडेंट में, तो जो उसके फैमिली मेम्बर्स हैं, अगर मान लीजिए कोर्ट वगैरह केस जीत जाते हैं तो कोर्ट ये आदेश देती है कि जिस व्यक्ति ने एक्सीडेंट में इसकी मतलब जिसके एक्सीडेंट से सामने वाले की जान गई है उसको जो है बीस लाख रुपए देने पड़ेंगे। और ये बीस लाख रुपए चूँकि हो सकता है उस समय उसके मतलब जो बेनिफिशरी हो सकता है उसके बच्चे नाबालिग हों, छोटे हों, तो गवर्नमेंट मतलब कोर्ट ये बोल देती है कि अगले पंद्रह साल के लिए इसे एफडी कर दिया जाएगा। तो ऐसे केस में अगर कोर्ट का आदेश आ जाता है तो भी एफडी जो है लंबे समय के लिए बनाई जा सकती है, दस साल से ज़्यादा के लिए बनाई जा सकती है। तो क्लियर हो गया फ्रेंड। तो अगर कोर्ट का आदेश आता है तो दस साल से ज़्यादा के लिए बनाई जा सकती है। जरूरी नहीं कि रोड एक्सीडेंट के केस में, यदि कोर्ट का आर्डर आएगा तो दस साल से ज़्यादा की एफडी बनाई जा सकती है। और जो माइनर होते हैं उनके नाम पर भी एफडी दस साल से ज़्यादा के लिए क्रिएट की जा सकती, बनाई जा सकती है। अब एक सवाल पूछा था कि बल्क डिपॉजिट किसे कहते हैं, तो ध्यान रखिएगा ये गाइडलाइन मतलब आरबीआई की है। एज पर आरबीआई जो सिंगल एफडी अगर आपने दो करोड़ या उससे ऊपर की कर दी तो उसे फ्रेंड्स बल्क डिपॉजिट कहा जाता है। और आरआरबी जो होते हैं, रीजनल रूरल बैंक जो होते हैं, उनके लिए क्या होता है कि अगर सिंगल एफडी वो पंद्रह लाख या उससे ऊपर की बनाते हैं तो उसे बल्क डिपॉजिट कहा जाता है। क्लियर हो गया फ्रेंड? तो अगर जनरल बैंक की हम बात करें तो बल्क डिपॉजिट कितने पर होता है? दो करोड़ रुपए पर। देखिए अगर आपसे सिंपल पूछा जाए कि बैंक में जो बल्क डिपॉजिट होता है कितने अमाउंट या उससे ऊपर का होता है, तो ध्यान रखेंगे आंसर होगा दो करोड़ या उससे ऊपर का। ओके, अगर ये स्पेशली आरआरबीज के बारे में पूछा जाए तो पंद्रह लाख एंड एबव का जो डिपॉजिट होता है, एक एफडी किसी कस्टमर ने बनवाई और वो बीस लाख की बनवा दी, मान लीजिए आरआरबी में किसी आर्यवर्त ग्रामीण बैंक में, बिहार ग्रामीण बैंक में कहीं बनवा दी, तो ये जो है आपकी बल्क डिपॉजिट कहलाएगा आरआरबी में। ओके, उसी जगह पर मान लीजिए कोई केनरा बैंक में कस्टमर आता है, वो तीन करोड़ या पाँच करोड़ की इकट्ठी एफडी लेकर के आता है, तो फ्रेंड्स उसे हम आ, मतलब बल्क डिपॉजिट कह सकते हैं। उसके बाद में बात करते हैं प्रीमेच्योर विड्रॉल ऑप्शन देना है या नहीं देना है, कितने अमाउंट तक की एफडी पर बैंकों को आज़ादी होती है। तो ध्यान रखिएगा, bank have shall have freedom to offer term deposit without premature withdrawal facility. तो बैंकों को मतलब आज़ादी होती है कि अगर वो एफ, मतलब जैसे होता क्या है, नुकसान क्या है यहाँ प्रीमेच्योर विड्रॉल का ऑप्शन क्या है, मान लीजिए किसी कस्टमर ने तीन करोड़ रुपए की एफडी करवाई, अब आप क्या करते हो, इस तीन करोड़ रुपए को बैंक इन्वेस्ट कर देता है, कहीं लोन दे देता है। अब मान लीजिए एफडी पाँच साल के लिए हुई है और लोन भी पाँच साल के लिए हुआ है, तो तीन करोड़ की एफडी है और तीन करोड़ रुपए का लोन है, सब कुछ सही चल रहा है। लेकिन अगर मान लीजिए प्री मेच्योर करवाने के लिए एक साल बाद पता चला ये कस्टमर तीन करोड़ रुपये मांगने आ गया, तो अभी तो लोन वापस आया नहीं है, पाँच साल के लिए गया हुआ था और तुम तीन करोड़ रुपए की एफडी मांगने चले आए, तो ऐसे में बैंक को लॉस हो जाता है। तो इसीलिए बैंक प्रेफर करते हैं कि अगर प्री मेच्योर विड्रॉल फैसिलिटी ना दी जाए तो ज़्यादा अच्छा है। ओके, तो बैंकों को इस बात की आज़ादी होती है, लेकिन आरबीआई फिर भी कहता है कि अगर पंद्रह लाख या उससे कम की एफडी है तो आपको प्री मेच्योर विड्रॉल फैसिलिटी देनी ही होगी। क्लियर हो गई बात? यानी अगर आपकी एफडी पंद्रह लाख या उससे कम की है तो उसमें प्री मेच्योर विड्रॉल की फैसिलिटी ज़रूर मिलेगी। यानी छोटे कस्टमर के लिए ये ऑप्शन जरूर दिया जाता है। मान लीजिए किसी की बारह लाख की एफडी है, किसी की तीन लाख की एफडी है, कोई कस्टमर उसकी पचास हज़ार रुपये की एफडी है, तो ऐसे कस्टमर्स को पैसे की नीड होती है और उन्हें जरूरत पड़ती है। अगर कोई व्यक्ति बीस लाख पचास लाख की एफडी करवा रहा है, इसका मतलब उसके पास पैसे हैं तभी वो इतनी की एफडी करवा रहा है, तो उसमें आप अगर चाहो तो प्री मेच्योर विड्रॉल फैसिलिटी ना दो फ्रेंड्स। ओके, तो इतनी बातें हमने यहाँ तक अभी क्लियर कर ली फ्रेंड्स। देखिए एक बार फिर से देख लीजिए, मिनिमम कितने दिन के लिए जो है एफडी बनाई जा सकती है, सात दिन के लिए। मैक्सिमम कितने दिन के लिए बनाई जा सकती है, दस साल के लिए। आरबीआई मतलब जो है आईबीआई की गाइडलाइन के हिसाब से मैक्सिमम जो एफडी होती है दस साल के लिए होती है। क्या एफडी दस साल से ज़्यादा के लिए भी खोली जा सकती है? तो यस, माइनर कस्टमर के लिए, और साथ ही साथ अगर कोर्ट का आदेश आ जाता है तो उस केस में दस साल से ज़्यादा के लिए हम एफडी बना सकते हैं। बल्क एफडी क्या होती है? तो नॉर्मल जो बैंक्स होते हैं, आरआरबी को छोड़ करके जो बाकी बैंक होते हैं, हम एक तरीके से कहेंगे, वहाँ पर अगर दो करोड़ या उससे ज़्यादा का एक एफडी होती है, कोई सिंगल एफडी दो करोड़ या उससे ऊपर की हुई तो उसे बल्क डिपॉजिट कहा जाता है। आरआरबी के केस में यही बात पंद्रह लाख या एबव पर लागू होती है, यानी अगर उसने पंद्रह लाख या उससे ज़्यादा का पैसा उसके पास इकट्ठा हो गया, मतलब एक एफडी कर दी, तो उसे बल्क डिपॉजिट माना जाता है। पंद्रह लाख या उससे कम की जो एफडी होगी उसमें प्री मेच्योर विड्रॉल फैसिलिटी देना कंपलसरी है, अदरवाइज बैंकों के ऊपर निर्भर करता है, वो चाहें तो प्री मेच्योर विड्रॉल फैसिलिटी दें या ना दें फ्रेंड्स। ओके, Payment of interest on premature withdrawal. अब मान लीजिए कोई कस्टमर आपके पास में प्री मेच्योर विड्रॉल करवाने आता है तो उस केस में आप जो है इंटरेस्ट पे करेंगे, कितना पे करेंगे, क्या जो है मतलब पेनाल्टी काटेंगे, क्या करेंगे ना। Interest shall be paid at rate applicable to the amount and period for which deposit remained with the bank and not the contracted rate. तो ये वही बोल रहे हैं कि अगर मान लीजिए कोई कस्टमर आपके पास आता है और वो प्री मेच्योर विड्रॉल लेना चाहता है, मान लीजिए कॉन्ट्रैक्ट रेट हुआ था छः परसेंट पर, लेकिन बैंक ये कहता है कि अगर आप प्री मेच्योर विड्रॉल लेते हैं तो हम आपको एक परसेंट जो है पेनाल्टी काटेंगे, तो जो पाँच परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट हुआ वही अप्लीकेबल किया जाएगा। तो इंटरेस्ट पे किया जाएगा rate applicable to the amount and period, जितने समय के लिए, अगर छः महीने के लिए एफडी है तो छः महीने के लिए देंगे, और हम जो कॉन्ट्रैक्ट रेट हुआ छः परसेंट पर हुआ उस पर नहीं देंगे इंटरेस्ट, उसको इंटरेस्ट हम देंगे अपना पेनाल्टी वगैरह काटने के बाद में ही। और no interest shall be paid when premature withdrawal of deposit take place before the completion of minimum period of seven days. अब अगर मान लीजिए कोई कस्टमर आता है आपके पास, उसने एफडी करवाई वन ईयर के लिए मान लीजिए, ठीक है, उसके बाद में उसने पाँच दिन आपके पास रखा और विड्रॉ कर लिया, पाँच दिन आपके पास एफडी रखी और छठवें दिन वो विड्रॉ करने चला आया, तो ऐसे केस में हम उसको कोई भी इंटरेस्ट नहीं देंगे। मिनिमम सात दिन तो हमारे पास एफडी होनी ही चाहिए, आफ्टर that he bank आपको इंटरेस्ट देगा। क्लियर हो गई बात। मान लीजिए सिक्स मंथ के लिए किसी कस्टमर ने एफडी बनवाई, लेकिन वो छठवें दिन आपके पास आ गया प्री मेच्योर विड्रॉल के लिए, सिक्स डेज पर आ गया, तो उस केस में आप उसको जीरो इंटरेस्ट देंगे, कोई इंटरेस्ट नहीं देंगे। अगर सेवन डेज या एट डेज के लिए उसने हमारे पास रखी थी, आठवें दिन आता अगर, तो हम उसको आठ दिन का जो भी इंटरेस्ट बनता वो देते। ओके, तो ये बात क्लियर हो जाती है कि अगर प्री मेच्योर विड्रॉल करवाएंगे तो आपको पेनाल्टी देनी पड़ेगी, और अगर सात दिन से पहले अगर आप अपनी एफडी तोड़वाते हैं तो आपको कोई भी इंटरेस्ट पे नहीं किया जाएगा। अब यहाँ पर फ्रेंड्स हम बात करेंगे एफडी पर टैक्स के रूल की। तो टैक्स रूल क्या कहता है एफडी पर, आइए देख लेते हैं। बैंक टैक्स टीडीएस होता है friends, tax deduction at source है ना, TDS tax deducted at source होता है। ओके, तो एट द रेट दस परसेंट का बैंक दस परसेंट टीडीएस कब काटता है फ्रेंड? तो देखिए, जो मान लीजिए बैंक क्या करता है, आपने मान लीजिए बैंक में छः एफडी करवा रखी है, मान लेते हैं एक एग्जांपल के लिए कि एक व्यक्ति है, उसने दस दस हज़ार रुपये की, दस हज़ार की, बीस हज़ार रुपये की, पचास हज़ार रुपये की, पाँच हज़ार रुपये की, ऐसे करके कुल मिलाकर उसने छः एफ डी करवाई हुई हैं, और उन सभी एफ डी में मिला करके उसको मान लीजिए पूरे साल में जो इंटरेस्ट बना है वो बत्तीस हज़ार रुपये बना हुआ है। तो ऐसे केसेस में उसके ऊपर कोई भी टीडीएस नहीं कटेगा। तो टीडीएस कब कटेगा? जब आपकी सभी एफडी में कुल मिलाकर के जो इंटरेस्ट है, सभी एफडी में मिलाकर के जो इंटरेस्ट पूरे एक साल में बनता है वो चालीस हज़ार रुपये से ज़्यादा हो। चालीस हज़ार रुपये तक कोई भी जो है टीडीएस नहीं कटता है। अगर चालीस हज़ार रुपये से ज़्यादा आपको इंटरेस्ट मिला है, उस केस में फ्रेंड जो है दस परसेंट टी डी एस कट जाता है। किस पर? जितना आपने इंटरेस्ट अर्न किया है। मान लेते हैं एक कस्टमर है, उसकी एक ही एफडी है, लेकिन बड़ी एफडी है, उसने साल भर में पचास हज़ार रुपये का इंटरेस्ट अर्न किया। अब अगर उसने पचास हज़ार रुपये का इंटरेस्ट अर्न किया तो चालीस हज़ार रुपये की लिमिट थी, चालीस हज़ार से ज़्यादा अर्न किया तो अब इस पर दस परसेंट का टीडीएस लगेगा। तो पचास हज़ार रुपये का दस परसेंट, पाँच हज़ार रुपये का उसको टीडीएस भरना पड़ जाएगा कस्टमर को। क्लियर हो गई ये बात? अब मान लीजिए कोई कस्टमर है, उसने जो एफडी कराई है उस पर उसको कुल मिला करके मान लीजिए थर्टी नाइन थाउजेंड का ही जो है इंटरेस्ट मिल लगा पूरे साल में, उनतालीस हज़ार रुपये ही उसको ब्याज के तौर पर कमाई हुई है एफडी पर। तो ऐसे केस में उसका चालीस हज़ार रुपये या चालीस हज़ार से ऊपर की लिमिट नहीं पार हो रही है ना, चालीस हज़ार तक कोई इशू नहीं है, तो इसको कोई भी टीडीएस देने की इस कस्टमर को ज़रूरत नहीं है। ये लिमिट सीनियर सिटीजन के लिए पचास हज़ार रुपये तक हो जाती है। यानी अगर कोई व्यक्ति सीनियर सिटीजन है तो अगर उसका इंटरेस्ट साल भर का वो इंटरेस्ट जो है पचास हज़ार रुपये अगर पूरे साल में कमाता है, से भी मैं FIXED DEPOSIT पर इंटरेस्ट की बात कर रहा हूँ यहाँ पर फ्रेंड, कमाई नहीं कह रहा हूँ, समझिए इस बात को। मान लीजिए कोई कस्टमर उसकी दो एफ डियाँ हैं, दोनों एफ डी मिला करके उसने साठ हज़ार रुपये की कमाई कर ली, मान लीजिए साठ हज़ार रुपये कमाई मतलब इंटरेस्ट साठ हज़ार रुपये उसके खाते में आया पूरे साल में। तो ऐसे केस में अगर वो सीनियर सिटीजन है तो पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा हो गया है, इसलिए इसको दस परसेंट टी डी एस देना पड़ेगा। तो साठ हज़ार का दस परसेंट छः हज़ार रुपये बतौर टी डी एस कट जाएंगे फ्रेंड्स। ओके, तो क्लियर हो जाती है फ्रेंड्स जो यहाँ पर बात आपसे पूछी जाती है। अगर कोई सीनियर सिटीजन नहीं है तो चालीस हज़ार रुपये तक का जो है जो इंटरेस्ट है वो टैक्स फ्री रहता है, एक तरीके से कह सकते हैं, उससे कोई टीडीएस नहीं कटता। और सीनियर सिटीजन के केस में पचास हज़ार रुपये तक का इंटरेस्ट अगर वो साल भर में अर्न करता है तो उस पर कोई टीडीएस देने की ज़रूरत नहीं है। अब सवाल ये है कि बैंक बीस परसेंट टीडीएस कब काटता है? तो फ्रेंड ध्यान रखिए, अगर आप पैन कार्ड की इन्फॉर्मेशन अवेलेबल नहीं करवाते हैं बैंक को तो बैंक बीस परसेंट टीडीएस आपका काट लेता है। जहां पर ये दस परसेंट काट रहा था वहां पर आपको वो बीस परसेंट काटना शुरू कर देगा। क्यों? क्योंकि आपने पैन कार्ड की इन्फॉर्मेशन अवेलेबल नहीं करवाई है, तो इसलिए पैन कार्ड की इन्फॉर्मेशन कस्टमर को देना ज़रूरी हो जाता है। अब कई बार अ, कुछ लोग ऐसे आते हैं जो बोलते हैं कि बैंक को मैं मतलब बैंक खुद टीडीएस ना काटे, मैं जो भी अर्न करूंगा। देखिए जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति है, उसने साल भर में तीन, तीन लाख रुपए कमाए, ठीक है, मान लीजिए थ्री लाख रुपीज़ कमाए और प्लस उसने मान लीजिए तीस हज़ार रुपये जो है एफडी में इंटरेस्ट के तौर पर कमाया। तो अब दो तरीके हैं जो है इन, इनकम टैक्स भरने के। ये जो इन, अ, मतलब एफडी पर जो तीस हज़ार रुपये की इनकम हुई है, एफडी पर जो तीस हज़ार रुपये का इंटरेस्ट है, इसमें एक तरीका है कि बैंक टीडीएस काट दे, है ना, बैंक खुद ही टीडीएस काट दे। और दूसरा तरीका ये है कि बैंक टीडीएस ना काटे, मैं खुद ही ये दिखा दूंगा कि मेरी तीन लाख की तो इनकम थी प्लस तीस हज़ार रुपये एफडी से मैंने अर्न किया है, तो तीन लाख तीस हज़ार रुपये का आईटीआर मैं फाइल कर दूंगा। तो दो मेथड हैं फ्रेंड्स। ओके, तो ये मान लीजिए कोई कस्टमर है, वो ये चाहता है कि उसकी एफडी पर बैंक टीडीएस ना काटे, वो खुद ही जो है आईटीआर फाइल करते समय कितना इंटरेस्ट कमाया है दिखाना चाहता है। तो अगर ऐसा कोई कस्टमर चाहता है कि भाई मैं नहीं चाहता कि आप हमारे एफडी से टीडीएस काटिए, तो फिफ्टीन जी और फिफ्टीन एच फॉर्म जो होते हैं उनको फाइनेंशियल ईयर के बिगनिंग में ही अगर वो कस्टमर जो है बैंक को सबमिट कर दे तो बैंक उस केस में अगर किसी कस्टमर ने फिफ्टीन जी या फिफ्टीन एच फॉर्म जमा कर दिया है बैंक में तो बैंक उसके खाते में जो इंटरेस्ट लगेगा उस पर टीडीएस नहीं काटता है। क्लियर होगी बात? तो only way to make sure that no TDS is deducted by bank is when your total income is not subject to tax, है ना। आपकी जो टोटल इनकम है वो टैक्सेबल नहीं होनी चाहिए और आपने फिफ्टीन जी और फिफ्टीन एच फॉर्म जो है बैंक में ड्यू डेट से पहले भर रखा है। सुविधा के लिए, सहूलियत के लिए कहा जाता है कि शुरुआत में ही फाइनेंशियल ईयर की बिगनिंग में ही जो पर्सन है वो अगर फिफ्टीन जी या फिफ्टीन एच जो भी वो एलिजिबल है, अभी हम ये भी बात कर लेंगे फिफ्टीन जी कौन भरेगा, फिफ्टीन एच कौन भरेगा, तो जो भी पर्सन उसके लिए एलिजिबल है वो उसको बैंक में आकर के जमा कर दे तो उसका टीडीएस बैंक नहीं काटता है। अब सवाल यह है कि फिफ्टीन जी कौन भरेगा और फिफ्टीन एच कौन भरेगा, तो ध्यान रखिएगा जो फिफ्टीन एच है फ्रेंड्स वो सीनियर सिटीजन के लिए है, फिफ्टीन जी नॉर्मल पर्सन के लिए। नॉर्मल का मतलब यहाँ पर होगा जो सीनियर सिटीजन ना हो, ओके। तो फिफ्टीन एच सीनियर सिटीजन और सुपर सिटी सीनियर सिटीजन के लिए हो जाएगा और फिफ्टीन जी जो इनकी साठ साल से कम की एज है, ओके। तो fifteen G is applicable to resident individual or Hindu undivided family under age of sixty. तो जो साठ साल से कम के लोग हैं वो फिफ्टीन जी फॉर्म जा करके बैंक में जमा करते हैं। अब यहाँ पर लिखा हुआ है कि टोटल एनुअल टैक्सेबल इनकम ढाई लाख से कम होनी चाहिए। अब चूंकि अभी जो गवर्नमेंट की टैक्स की गाइडलाइन है उसमें है कि ढाई लाख रुपए तक अगर आपकी इनकम है तो आपको कोई टीडीएस नहीं भरना होता, मतलब आपको कोई इनकम टैक्स नहीं भरने की ज़रूरत होती है, इसीलिए यहाँ पर लिखा हुआ है। लेकिन मान लीजिए कल को गाइडलाइन बदलती है और बैंक मतलब सरकार ये कहती है कि आपकी जो अगर पाँच लाख रुपए तक आपकी इनकम है तो आपको कोई टैक्स नहीं भरना है, तो ये पाँच लाख हो जाएगा। अभी ये मैंने सिर्फ इसलिए लिख दिया है ताकि थोड़ा सा आपको समझ में आ जाए। लेकिन जो बेसिक बात है, फिफ्टीन जी कौन भरता है, ऐसा व्यक्ति जिसकी साठ से कम एज हो, ओके। फिफ्टीन एच कौन भरता है, ऐसा व्यक्ति जिसकी एज जो है साठ साल से अस्सी साल हो या अस्सी साल उस और उससे ऊपर हो, वैसे लोग फिफ्टीन एच फॉर्म को भर देते हैं फ्रेंड्स, ओके। तो ये बातें हमें क्लियर हो जाती हैं। मैंने आपको बताया कि अगर आप प्रीमेच्योर विड्रॉल लेते हैं तो आपको पेनल्टी पे करनी पड़ेगी, आपको कॉन्ट्रैक्ट रेट जो हुआ था उस पर पैसे की पेमेंट नहीं होती है और उतने ही समय की पेमेंट होगी जितने दिन के लिए एफडी वहाँ पर थी। एक साल के लिए आपने एफडी कराई और तीन मतलब मान लीजिए जो है तीस दिन वहाँ पर रखा तो सिर्फ तीस दिन का ही जो है आपको ब्याज मिलेगा और जो ब्याज मिलेगा वो जितने रेट पर बात बनी थी शुरुआत में वो नहीं मिलेगा, आपको पेनल्टी काट ली जाएगी। अगर कोई कस्टमर सात दिन से पहले ही एफडी तोड़वा लेता है तो उसको कोई भी ब्याज नहीं दिया जाता है। टैक्स रूल की अगर हम बात करें तो कोई भी व्यक्ति अगर सीनियर सिटीजन नहीं है तो अगर पूरे साल में उसकी जो एफडी पर इंटरेस्ट आ रहा है वो चालीस हज़ार रुपये तक है, चालीस हज़ार रुपये तक है तो उसे कोई टीडीएस देने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर उसका जो इनकम है इंटरेस्ट से वो अगर चालीस हज़ार रुपये से ऊपर जाता है तो उसे दस परसेंट जो है टीडीएस देना पड़ता है, टीडीएस उसका कटता है। सीनियर सिटीजन के केस में ये लिमिट पचास हज़ार रुपये हो जाती है, यानी पूरे साल में यदि जो उस सीनियर सिटीजन उसकी एफडी पर पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा की इंटरेस्ट मिली है उसको, तो उसे जो है दस परसेंट टी डी एस जमा करना पड़ता है। इसीलिए फ्रेंड्स देखिए बैंक लोग जो है पी पी एफ पसंद करते हैं, है ना। पी पी एफ जो होता है उसमें फ़ायदा क्या होता है कि ये जो जो उसमें इनकम होती है, जो आपका इंटरेस्ट होता है वो नॉन टैक्सेबल होता है, है ना। अगर आप पीपीएफ में पैसा डालते हैं और वहाँ पर मान लीजिए आपको एक लाख रुपए की जो है इंटरेस्ट जनरेट होता है, मान लीजिए साल भर में आपने एक लाख का इंटरेस्ट जमा का, मतलब कमाया, तो आपको कोई भी टैक्स भरने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपने एफडी करवाई और उसमें एक लाख रुपए का अगर आपने मान लीजिए जो है इंटरेस्ट अर्न किया, तो दस हज़ार रुपये सरकार वैसे ही आपसे काट लेगी, दस परसेंट टी डी एस कट जाएगा, आपको नब्बे हज़ार रुपये ही एफडी का इंटरेस्ट के तौर पर मिलेगा फ्रेंड्स। ओके, उसके बाद में बीस परसेंट भी काटती है, लेकिन तब काटेगी जब आपने पैन कार्ड की इन्फॉर्मेशन दे ना दी हो। तो जो ये गाइडलाइन थी यहाँ पर दस परसेंट टी डी एस काटने की, वो गाइडलाइन उठ करके बीस परसेंट के टीडीएस पर चली जाती है अगर पैन कार्ड की जानकारी ना दी गई हो। अगर कोई कस्टमर ये चाहता है कि उसकी एफडी पर बैंक टीडीएस काटे ही नहीं, बैंक से हक छीन लिया जाए कि वो टीडीएस काटे, तो उसके लिए उसको फिफ्टीन जी और फिफ्टीन एच फॉर्म भर के देना होता है। फिफ्टीन जी फॉर्म वो देते हैं जो सीनियर सिटीजन नहीं हैं, और फिफ्टीन एच फॉर्म वो देते हैं जो सीनियर सिटीजन लोग होते हैं। तो फिफ्टीन एच सीनियर सिटीजन के लिए है, फिफ्टीन जी जो सीनियर सिटीजन नहीं यानी साठ साल तक की एज वाले जो लोग होते हैं उनके लिए एप्लीकेबल होता है। सवाल ये है कि एफडी का जो रेट है वो कौन डिसाइड करता है? क्या आरबीआई बताता है कि एफडी पर कितना इंटरेस्ट देना है, बैंक खुद डिसाइड करता है, या शक्ति मतलब जो है जो गवर्नर वगैरह होते हैं वो बताते हैं। तो ध्यान रखिएगा इंटरेस्ट जो रेट जो होता है टर्म डिपॉजिट पर, उसका डी रेगुलेशन कर दिया गया है आरबीआई के द्वारा। आरबीआई ने सेविंग अकाउंट पर भी डी रेगुलेशन कर दिया है, मतलब अब आरबीआई ने पावर दे रखी है बैंकों को। डी रेगुलेशन का मतलब हुआ अब हम खुद रेगुलेट नहीं करेंगे, आप खुद गाइडलाइन बनाइए अपने लिए। ओके, तो इसलिए जो इंटरेस्ट रेट है टर्म डिपॉजिट पर वो आरबीआई नहीं कंट्रोल करता, उसका रेगुलेशन आरबीआई नहीं करता, बल्कि बैंक खुद डिसाइड करता है। बैंक में बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जो होते हैं वो डिसाइड कर सकते हैं, या जो एएलएम कमेटी होती है, एसेट लाइबिलिटी मैनेजमेंट कमेटी जो होती है फ्रेंड्स बैंक की, वो डिसाइड कर सकती है कि एफडी पर इंटरेस्ट कितना देना है। जैसे मान लीजिए एक साल की जो एफडी है उस पर चार पॉइंट पाँच देना है, या तीन पॉइंट सात देना है, या छः पॉइंट नौ देना है। इस बात का डिसीजन कौन करेगा? जो कंपनी मतलब सॉरी जो बैंक के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होते हैं, या फिर जो एसेट लाइबिलिटी मैनेजमेंट कमेटी होती है, दोनों में से कोई या दोनों मिल करके इस, इस बात को डिसाइड कर लेते हैं कि FIXED DEPOSIT पर कितना इंटरेस्ट दिया जाएगा कस्टमर को। अब कुछ छोटी-छोटी बातें जो हैं यहाँ पर फ्रेंड्स हम डिस्कस कर लेते हैं। सवाल यह है कि क्या बैंक जो है अलग अलग कस्टमर्स को अलग अलग जो है इंटरेस्ट दे सकता है? यानी कि मान लीजिए अजय जाता है, बैंक ने उसको छः परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पर एफडी उसकी कर दी, और विजय जाता है या फिर जो है मान लीजिए बी जाता है बैंक में, उसको सात परसेंट इंटरेस्ट पर एफडी कर दी। क्या ये पॉसिबल है? तो यस इट इज़ पॉसिबल, लेकिन बल्क टर्म डिपॉजिट के केस में ही डिफरेंशियल इंटरेस्ट रेट ऑफर किया जा सकता है, ध्यान रखेंगे। क्या हुआ, बल्क टर्म डिपॉजिट अगर है तो उस केस में एक कस्टमर को डिफरेंट रेट और दूसरे को डिफरेंट रेट ऑफर कर सकते हैं। बल्क टर्म डिपॉजिट मैंने बताया था, जब एक कस्टमर एक एफडी करवाए और वो दो करोड़ या उससे ऊपर की हो तो उसे बल्क जो है एफडी कहते हैं, बल्क टर्म डिपॉजिट कहते हैं। और अगर आरआरबी है, कोई रीजनल रूरल बैंक है, तो उस केस में पंद्रह लाख या उससे ऊपर की जो एफडी होती है उसे बल्क टर्म डिपॉजिट कह देते हैं। तो मान लीजिए कोई कस्टमर है वो केनरा बैंक के पास आता है और पाँच करोड़ की एफडी करवाता है, तो हो सकता है केनरा बैंक उसको छः परसेंट ऑफर कर दे। दूसरा बैंक, दूसरा कस्टमर आता है वो भी पाँच करोड़ की एफडी ही करवाता है, हो सकता है केनरा बैंक उसको सात परसेंट ऑफर कर दे। अब इस केस में कस्टमर ऑब्जेक्शन नहीं कर सकता है कि आप इसे छः परसेंट दे रहे हैं और मुझे सात दे रहे हैं, या मुझे सात दे रहे हैं उसे छः क्यों दे रहे हैं। इस तरीके का ऑब्जेक्शन आप रेज नहीं कर सकते, क्योंकि बल्क टर्म डिपॉजिट के केस में ये पॉसिबल है कि कस्टमर को डिफरेंट इंटरेस्ट रेट दिया जा सकता है। ऐसी सेविंग अकाउंट की अगर बात करें फ्रेंड, तो एक लाख रुपए तक गाइडलाइन है आरबीआई की, एक लाख रुपए तक अगर खाते में है तो सबको एक ही रेट ऑफ इंटरेस्ट ऑफर करना पड़ेगा बैंक को। मान लीजिए बैंक ने ये डिसाइड किया कि हम सेविंग अकाउंट पर तीन परसेंट, मैं सेविंग अकाउंट की बात कर रहा हूँ फ्रेंड्स इस समय, एफडी अकाउंट की बात नहीं कर रहा हूँ, ये इस टॉपिक से रिलेटेड ही है मान लीजिए, लेकिन अभी चूँकि बात चल रही तो इसको हम डिस्कस कर लेते हैं। तो एक लाख रुपए तक अगर आपके खाते में सेविंग अकाउंट में पैसा है और बैंक ने यह डिसाइड कर रखा है कि तीन परसेंट हमें इंटरेस्ट देना है, तो सभी कस्टमर जिनके खाते में एक लाख रुपए तक पैसा है तीन ही परसेंट बैंक को देना पड़ेगा। लेकिन अगर मान लीजिए एक लाख से ऊपर है, किसी कस्टमर के खाते में दो लाख रुपए हैं और किसी खाते में पाँच लाख रुपए हैं, तो एक लाख रुपए तक तो तीन ही परसेंट देना पड़ेगा दोनों कस्टमर को। लेकिन उससे ऊपर एक लाख से ऊपर यानी दो लाख है तो एक लाख रुपए जो हुआ और पाँच लाख है तो एक लाख से ऊपर चार लाख रुपए जो एक्स्ट्रा हुआ, इन पर बैंक जो है अलग अलग रेट ऑफ इंटरेस्ट ऑफर कर सकता है। ठीक है, पेनाल्टी ऑन प्रीमेच्योर विड्रॉल की अगर हम बात करें तो अगर प्रीमेच्योर विड्रॉल होता है तो बैंक पेनाल्टी तो लगाएगा ही लगाएगा, इसमें कोई डाउट नहीं है, क्योंकि आप पहले पैसा ले रहे हैं, बैंक की वो जो एसेट लाइबिलिटी मैनेजमेंट है वो गड़बड़ा रहा है, इसलिए वो आपसे पेनाल्टी इंपोज करेगा। पेनाल्टी कब नहीं लगाई जाती है फ्रेंड्स, अगर किसी कस्टमर की डेथ हो जाए तो उस केस में बैंक प्रीमेच्योर विड्रॉल पर भी पेनाल्टी नहीं अप्लाई करता है। क्या होगा अगर जिस दिन एफडी मैच्योर हुई उस दिन हॉलीडे हो, बैंक बंद है और एफडी मैच्योर हो गई, तीस तारीख को एफडी मैच्योर हुई, तीस तारीख को बैंक बंद है, तो उस केस में क्या होगा, क्या इकतीस तारीख को पेमेंट मिलेगी या फिर जो है मैं उनतीस तारीख को ही जा कर के अपनी एफडी मैच्योर करवा लूँ, या मान लीजिए इकतीस को आप पेमेंट दे रहे हैं, मेरी एफडी तीस को मैच्योर होनी थी, इकतीस को भी बैंक बंद है, तो क्या एक तारीख को जो मैं पेमेंट लूँगा तो तीस और इकतीस तारीख वाला पैसा मुझे मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो ये सारे क्वेश्चंस यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। मैच्योरिटी डेट अगर एफडी की हॉलीडे पर है, if due date of term deposit is on holiday, due date मतलब मैच्योरिटी डेट हो गई, Bank will make payment on next working day, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगर मैच्योरिटी डेट के दिन छुट्टी है तो बैंक उसके अगले वर्किंग डे, जब भी अगला वर्किंग डे होगा, मान लीजिए जो है, अ, दो तारीख को जो है आपकी एफडी मैच्योर हुई और अगले चार दिन छुट्टी है, दो तारीख से लेकर के चार दिन छुट्टी है, तो बैंक अगर छः तारीख को खुलता है फ्रेंड, तो बैंक नेक्स्ट वर्किंग डे यानी छः तारीख को आपकी एफडी की मैच्योरिटी देगा। क्लियर हो गई बात। नेक्स्ट वर्किंग डे पर ही पेमेंट की जाती है। Bank need to pay interest for holiday to depositor at contract rate. और जितने दिन छुट्टी रही, मान लीजिए दो तारीख को आपको पेमेंट मिलनी थी, अगले चार दिन छुट्टी है, मान लीजिए आपको छः तारीख को पेमेंट मिलती है, तो वैसे तो दो तारीख को एफडी खत्म हो गई, लेकिन ये जो चार दिन छुट्टी के थे, इन चार दिनों में भी जो एफडी का रेट था, मान लीजिए छः परसेंट पर कॉन्ट्रैक्ट हुआ था, तो छः परसेंट के हिसाब से इन चार दिन की एक्स्ट्रा पेमेंट बैंक को देनी पड़ती है कस्टमर को। क्लियर हो गई बात फ्रेंड्स। तो अगर मान लीजिए छुट्टी वाले दिन किसी पर्सन की अगर एफडी मैच्योर हो रही है तो उस केस में पेमेंट अगले वर्किंग डे पर होगी, और जितने दिन छुट्टी रहेगी उतने दिन का कॉन्ट्रैक्टेड जो रेट होगा, जिस रेट पर एफडी बनी थी उसी रेट से ही उतने दिनों की एक्स्ट्रा जो है ब्याज देना पड़ता है। अब अगला सवाल है कि मान लीजिए एफडी मैच्योर हो गई है और डिपॉजिटर आया ही नहीं पैसा मांगने के लिए, तो उस केस में क्या होता है। तो देखिए, अगर मान लीजिए एफडी मैच्योर हो गई है और कस्टमर आता ही नहीं, तो क्या होगा, if a term deposit mature and proceeds are unpaid, term deposit आपका मैच्योर हो गया लेकिन जो प्रोसीड्स हैं, जो उसका, अ, मतलब ब-, मूलधन प्लस ब्याज है वो अनपेड है, the amount left unclaimed with bank shall attract the rate of interest as applicable to the saving account or contracted rate of interest on pre, uh, sorry matured FD whichever is lower. देखिए, पहले जो आरबीआई की गाइडलाइन थी वो ये थी कि अगर मान लीजिए जो है, अ, एफडी आपकी तीन साल के लिए थी, आपके तीन साल बीते और आपके एफडी पूरी हुई और आप भूल गए, गए ही नहीं बैंक के पास में पैसा लेने के लिए, रिन्यू नहीं करवाया था आपने, आपकी एफडी तीन साल के लिए हुई और ख़त्म हो गई। अब मान लीजिए जो है छः महीने और बीत गए, जब आप छः महीने बाद जाते हैं बैंक के पास में तो देखिए तीन साल के लिए आपने एफडी करवाई थी, उसमें मान लीजिए छः परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट था, तो, अ, छः, छः परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पर एफडी हुई थी, तो बैंक तीन साल के लिए तो छः परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पर देगा, लेकिन उसके बाद में जो बाकी के छः महीने हैं, तीन साल के लिए तो आपको एफडी थी, आपका हक है, मिलेगा, बाकी के जो छः महीने आप नहीं गए, छः महीने बाद जा रहे हैं, तो उस दौरान जो सेविंग अकाउंट पर इंटरेस्ट मिलता है, मान लीजिए वो जिस बैंक में एफडी करवाया है वहाँ पर सेविंग अकाउंट पर तीन परसेंट मिलता है और एफडी जो है छः परसेंट है, है ना। इनमें से जो कम होगा, सेविंग अकाउंट का इंटरेस्ट या जो एफडी का इंटरेस्ट है, इनमें से जो भी लोअर होगा, आरबीआई की लेटेस्ट गाइडलाइन कहती है इनमें से जो लोअर होगा उस रेट पर बैंक को पे करना पड़ेगा। तो मान लीजिए जैसे फिर से देखिए, तीन साल के लिए एफडी हुई थी, कस्टमर को कोई दिक्कत नहीं है, तीन साल के लिए तो छः परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पर हुई थी, उसको छः परसेंट के हिसाब से मिलेगा, लेकिन कस्टमर एक साल नहीं गया, चौथे साल जब गया एक साल बाद, तो ये जो तीन साल का तो छः परसेंट पर है, लेकिन जो एक साल बचे हैं इसमें बैंक देखेगा कि सेविंग अकाउंट पर इंटरेस्ट कितना है, मान लीजिए तीन परसेंट है, और एफडी कितने पर हुई थी, छः परसेंट पर, इन दोनों में कम कौन सा है, सेविंग अकाउंट वाला, तो जो कम वाला है तीन परसेंट अगर है तो तीन परसेंट के हिसाब से पेमेंट हो जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, क्लियर हो गई बात कि अगर मेच्योरिटी पर भी पर्सन नहीं आता है तो क्या होना है। Up to how much amount FD can be paid in cash. कई बार ये सवाल पूछा जाता है कि मतलब एक कस्टमर आपके पास आता है, उसके पास में उसकी एफडी पचास हज़ार रुपये की है, तो क्या आप पचास हज़ार रुपये नगद उसे दे देंगे? तो ध्यान दीजिए, यहाँ पर गाइडलाइन कहती है as per section two sixty nine T of income tax act, income tax act का सेक्शन 269, इसे याद रखने की जरूरत नहीं है। ध्यान रखिए, इनकम टैक्स एक्ट कहता है कि अगर जो प्रिंसिपल और इंटरेस्ट दोनों मिला करके किसी टर्म डिपॉजिट का बीस हज़ार या बीस हज़ार से ज़्यादा है, ठीक है, या जो केवल इंटरेस्ट इंटरेस्ट है वो दस हज़ार या दस हज़ार से ज़्यादा है, तो उस केस में जो पेमेंट होगी वो नगद नहीं हो सकती है। समझिए, कोई एफडी है उसमें प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट बीस हज़ार रुपये या उससे ज़्यादा, या केवल इंटरेस्ट इंटरेस्ट की बात करें वो दस हज़ार रुपये या उससे ज़्यादा अगर है, तो इस केस में जो एफडी की पेमेंट होगी वो नगद में नहीं की जा सकती है। सवाल जो आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि किसी भी एफडी का जो पेमेंट है कितने अमाउंट से ऊपर नगद में नहीं किया सकता है, तो बीस हज़ार रुपये से ऊपर नगद में नहीं किया सकता है। बहुत टेक्निकल क्वेश्चन बनेगा, तब आपसे पूछेंगे कि किसी एफडी पर बारह हज़ार रुपये का इंटरेस्ट लगा है, क्या इसको हम नगद में पे कर सकते हैं? तो नहीं कर सकते हैं, ओके। लेकिन वो तभी होगा, जनरली आपसे यही क्वेश्चन पूछा जाता है कि एक एफडी बारह हज़ार रुपये की है, क्या इसको कैश में पे कर सकते हैं? मतलब प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट मिला करके बारह हज़ार रुपये पे होना है तो हम कर सकते हैं। बीस हज़ार रुपये या बीस हज़ार से ज़्यादा है, है ना, तो उस केस में हम नगद में पेमेंट नहीं कर सकते हैं। तो फिर अगर नगद में नहीं करेंगे तो क्या करेंगे, हम उसको अकाउंट पे ही चेक दे देंगे कस्टमर को, उसको डिमांड ड्राफ्ट बना करके दे सकते हैं, या उसके खाते में भी हम क्रेडिट कर सकते हैं, वो भी पॉसिबल है, लेकिन उसको नगद नहीं दे सकते हैं बीस हज़ार या बीस हज़ार से ज़्यादा के केस में, है ना। एक और छोटी सी बात यहाँ ध्यान रखिएगा कि depositor can request for addition or deletion of names in deposit but at least one of the original depositor depositor must remain. तो जो डिपॉजिटर होता है फ्रेंड्स, वो किसी भी व्यक्ति का नाम जोड़ या घटा सकता है एफडी में, है ना। एफडी बनी है मान लीजिए ए एंड बी के नाम से, तो वो चाहे बी का नाम हटवाना चाहे हट सकता है, बी की जगह पे सी का नाम डलवाना चाहे डलवा सकता है, लेकिन कंडीशन ये होती है कि कम से कम जो ओरिजिनल डिपॉजिटर था उनमें से एक व्यक्ति जरूर बने रहना चाहिए। मान लीजिए ए बी और सी हैं, आप बी और सी को हटा दीजिए, उसकी जगह पर डी और ई को ले लीजिए, लेकिन एक व्यक्ति ओरिजिनल वाला वहाँ पर एफडी में बना रहना चाहिए, ये है गाइडलाइन। अब आगे बढ़ते हैं friend, bank can pay additional interest to following. अब आरबीआई की गाइडलाइन ये कहती है कि इन इन लोगों को बैंक एडिशनल इंटरेस्ट पे कर सकता है। जो स्टाफ मेंबर है उसको दे सकते हैं, जो बैंक रिटायर्ड स्टाफ हैं उनको दे सकते हैं, चाहे वो एफडी सिंगल खुली हो या जॉइंटली खुली हो, है ना, with any member or members of his family. Okay, तो मतलब स्टाफ मेंबर को, एक्स स्टाफ मेंबर को या रिटायर्ड स्टाफ मेंबर को एडिशनल इंटरेस्ट पे कर सकता है बैंक। ओके, The spouse of deceased staff member or deceased retired staff member of the bank. मान लीजिए कोई स्टाफ मेंबर हैं, उनकी डेथ हो चुकी है, तो उनकी, उनके जो स्पाउस हैं, हस्बैंड या वाइफ जो भी हैं, उनको, या एक्स मतलब हमारे रिटायर्ड स्टाफ मेंबर हैं, उनकी डेथ हो चुकी है, लेकिन उनकी हस्बैंड या वाइफ जो भी जिंदा हैं, अगर वो लोग एफडी करेंगे तो उनको एडिशनल इंटरेस्ट दिया जा सकता है। साथ ही साथ में सीनियर सिटीजन जो होते हैं फ्रेंड्स, उनको भी higher rate of interest offer किया जा सकता है बैंक के द्वारा। ये as per RBI guideline है फ्रेंड्स। ओके, तो ये बात भी हमने यहाँ पर समझ ली कि एफडी का रेट ऑफ इंटरेस्ट कौन डिसाइड करता है, तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स डिसाइड करते हैं या एसेट लायबिलिटी मैनेजमेंट कमेटी करती है। ध्यान रखिएगा, आपसे क्वेश्चन जो कंफ्यूजन के लिए पूछा जाता है तो वहाँ पर आपको दे देगा कि आरबीआई डिसाइड करता है, तो आपको कई बार लगेगा कि हाँ एफडी का रेट ऑफ इंटरेस्ट है आरबीआई ही डिसाइड करेगा, लेकिन ऐसा नहीं, बैंक खुद डिसाइड करता है। उसके बाद में क्या हायर रेट ऑफ इंटरेस्ट अलग अलग कस्टमर को अलग अलग इंटरेस्ट पे किया सकता है, तो differential rate of interest offer किया सकता है, बशर्ते कि बल्क टर्म डिपॉजिट हो। बल्क टर्म डिपॉजिट उसे कहते हैं जब दो करोड़ या दो करोड़ से ऊपर की एफडी एक बार में ही बन जाए। प्रीमेच्योर विड्रॉल होने पर पेनाल्टी काटी जाती है, लेकिन अगर किसी कस्टमर की डेथ हो गई है तो उस केस में कोई पेनाल्टी अप्लाई की नहीं जाती है। अगर जब मैच्योरिटी डेट को छुट्टी है, मान लीजिए एफडी जिस दिन मैच्योर हो रही है उस दिन छुट्टी है, तो अगला वर्किंग डे जब होगा तब बैंक जो है एफडी की पेमेंट करेगा, और जितने दिन छुट्टी रही है बीच में उतने दिन की इंटरेस्ट भी बैंक जो है जिस रेट पर बात हुई थी शुरुआत में एफडी बनी थी उसी रेट ऑफ इंटरेस्ट पर पे करेगा। ओके, अगर मान लीजिए एफडी मैच्योर हो गई है और डिपॉजिटर आपके पास में पैसे मांगने के लिए नहीं आता है और बाद में आता है, तो जितने समय के लिए एफडी बनी थी उतने समय तक तो जो कॉन्ट्रैक्टेड रेट था उसी पर देंगे, बाकी के समय में सेविंग अकाउंट का इंटरेस्ट देखिए और एफडी का इंटरेस्ट देखिए, इन दोनों में से जो कम हो उसी रेट ऑफ इंटरेस्ट पर उसको कस्टमर को इंटरेस्ट बाकी समय पीरियड का दिया जाता है। कितने रुपए तक की एफडी जो है इनकम टैक्स लॉ के हिसाब से सेक्शन 269 टी के हिसाब से इनकम टैक्स के कितने रुपए तक की एफडी को आप जो है कैश में पे कर सकते हैं, तो बीस हज़ार रुपये से कम तक की जो एफडी होती है उसको कैश में पे किया सकता है। बीस हज़ार रुपये की एफडी का मतलब हुआ कि मूलधन प्लस ब्याज, है ना, मूलधन प्लस ब्याज दोनों मिला करके अगर बीस हज़ार रुपये से कम है तो कैश में पेमेंट कर देंगे। अगर बीस हज़ार रुपये है मूलधन प्लस ब्याज, बीस हज़ार या बीस हज़ार से ज़्यादा है तो उसकी कैश में पेमेंट नहीं हो सकती है, उसे खाते में डाला जा सकता है, उसका डिमांड ड्राफ्ट बनाया जा सकता है, उसे अकाउंट पे ही चेक दिया जा सकता है, लेकिन नगद पेमेंट नहीं की जा सकती है। एक और ध्यान रखिएगा कि अगर किसी एफडी पर इंटरेस्ट जो है दस हज़ार या दस हज़ार से ज़्यादा हो जाता है तो उस केस में उसको दस हज़ार या दस हज़ार से ज़्यादा केवल इंटरेस्ट इंटरेस्ट मिलता है, तो उस केस में भी उसे नगद में पे नहीं किया जा सकता है। ये as per income tax rule होता है। डिपॉजिटर चाहे तो जो एफडी होती है उसमें नाम जोड़ या घटा सकता है, कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन अगर आप नाम जोड़ते घटाते हैं फिर भी एक जिसने शुरुआत में एफडी करी थी उनमें से कोई एक व्यक्ति ओरिजिनली बने रहना चाहिए।
एक और बात ध्यान रखिएगा कि जो एफडी होती है फ्रेंड्स वो नॉट निगोशिएबल होती है, नॉन निगोशिएबल होती है ना, ये निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट नहीं होती है। यानी अगर आप चाहो किसी को एफडी, किसी को आप चाहते हैं कि हम इसको जो है इंडोर्स कर दें, किसी दूसरे के नाम कर दें, तो ये पॉसिबल नहीं होता है। चेक इंडोर्स किया सकता है, किसी दूसरे के नाम ट्रांसफ़र किया सकता है, लेकिन एफडी नॉन निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट होती है, इसलिए ये ट्रांसफ़र नहीं की जा सकती है, थोड़ा ध्यान रखेंगे। ओके, बैंक एडिशनल इंटरेस्ट पे कर सकता है अपने खुद के स्टाफ मेंबर को, रिटायर्ड स्टाफ मेंबर को, अगर किसी स्टाफ मेंबर की डेथ हो गई है उनके फैमिली में, मतलब उनके जो स्पाउस हैं उनको, या स्टाफ जो रिटायर्ड स्टाफ मेंबर उनके स्पाउस को अगर उनकी डेथ हो गई है तब भी दे सकते हैं, है ना। इसके अलावा सीनियर सिटीजन्स को भी जो है बैंक अपने डिस्क्रिप्शन पर चाहे तो high rate of interest offer कर सकता है। ठीक है, तो इतनी सारी मतलब हमने बातें की, काफ़ी सारी फिक्स्ड डिपॉजिट्स रिलेटेड लगभग जितनी भी गाइडलाइन थी हमने पूरी कवर करने की कोशिश की है। होप है आप लोगों को पसंद आएगा। Thank you so much friends.